I wanna see the light.
तो आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं हम comparison Bolero Neo N4 और N8 variant का, यानी बेस और सेकंड वेरिएंट का। राइट साइड आपको मिल जाता है N8 variant, left side दिया गया N4 variant. हम इस वीडियो में सारे डिफरेंसेस कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं फ्रंट प्रोफाइल। N4 में कुछ आपको ऐसी फ्रंट प्रोफाइल मिल जाती है, यहाँ पे ब्लैक फिनिश दी गई है ग्रिल में, वहाँ पे आपको मिल जाती है कुछ ऐसी फिनिश, ग्लॉसी ग्रे इंसर्ट्स दिए गए हैं, काफ़ी प्रीमियम टच ऐड करते हैं। एंड बाकी यहाँ पे आप सेकंड डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं बेसिकली व्हील कवर। यहाँ पे व्हील कवर ऑफर नहीं करेगा बेस वेरिएंट में, और दोनों ही व्हील्स का आपको साइज़ एक्जैक्टली सिमिलर दिया गया है। थर्ड डिफरेंस यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पे आपको N8 variant में मिल जाती है wheel arch cladding and side body cladding, जो कि यहाँ पे ऑफर नहीं करेगी। एंड फोर्थ डिफरेंस है यहाँ पे साइड फुट स्टेप का, जो कि आपको N8 variant में मिल जाता है एंड यहाँ पे ऑफर नहीं करा गया। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आता है आपको N8 variant में डुअल टोन ORVM, यहाँ पे आपको मिलते हैं ब्लैक फिनिश में ORVM। Next difference आपको मिल जाता है यहाँ पे रूफ एंटीना, जो कि N8 variant में ऑफर करा गया है। एंड नेक्स्ट टाइम यहाँ पे आप चेक कर लेते हैं हम रियर प्रोफाइल। तो ये है बेसिकली N8 की रियर प्रोफाइल और ये है N4 की रियर प्रोफाइल, दोनों को आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हम बात करते हैं बेसिकली अब डिफरेंसेस की। तो ये है N4, यहाँ पे आपको rear wiper washer and defogger नहीं मिलता, जो कि दोनों ही चीज़ें वहाँ पे ऑफर करी गई है। सेकंड डिफरेंस यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ पे क्लैडिंग ऑफर नहीं करी गई N4 variant में, वहाँ पे आपको मिल जाती है क्लैडिंग। तो अब दोनों ही वेरिएंट्स के हम बूट को अनलॉक कर लेते हैं। तो यह है N4 and ये है N8। यहाँ पे आपको डिफरेंस आप देख सकते हैं कि जो N8 variant है वहाँ पे आपको मिल जाती है second row foldable seats, and यहाँ पे N4 जो बेस वेरिएंट है यहाँ पे आप फोल्ड नहीं कर सकते सेकेंड रो सीट्स। तो इन दोनों को क्लोज करके बात कर लेते हैं यहाँ पे Interior डिफरेंसेस के बारे में। एंड अगर बात करें कलर ऑप्शन डिफरेंसेस की, तो आपको दोनों ही वेरिएंट्स में मिल जाते हैं five exactly similar colour option, तो वहाँ पे आपको कोई भी डिफरेंस नहीं दिया गया। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कीज़ की। तो ये है बेसिकली N8 variant, मतलब हायर वेरिएंट आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको दो फोल्डेबल कीज़ दी गई है महिंद्रा की, यहाँ पे आपको एक मिल जाती है रिमोट की, एक स्टैंडर्ड फोल्डेबल की। और यहाँ पे वही आप चेक करेंगे N4 variant, तो आपको मिल जाती है दोनों ही फोल्डेबल कीज़, बट दोनों यहाँ पे आपको मिल जाती है बेसिकली स्टैंडर्ड कीज़। दोनों स्टैंडर्ड कीज़ यहाँ पे ऑफर करी गई है। और यहाँ पे N8 में आपको मिल जाती है एक फोल्डेबल स्टैंडर्ड, एक फोल्डेबल रिमोट की। तो ये आपको डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे Interior डिफरेंसेस की। तो ये है अब N4 का Interior, ये आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे इंटीरियर्स। एंड आप चेक कर लेते हैं यहाँ पे N8 के इंटीरियर्स।
तो यहाँ पे आप डिफरेंस नोट करेंगे, यहाँ पे काफ़ी जगह सिल्वर एसेंट्स का यूज़ करा गया, यहाँ पे यहाँ पे सिल्वर एसेंट, वहाँ पे एंड कम्प्लीटली यहाँ पे सिल्वर एसेंट्स का यहाँ पे यूज़ करा गया है। और यहाँ पे आप I R V M देखेंगे तो बेसिकली आपको मिल जाता है N8 में anti glare I R V M जो कि एडजस्टेबल है, और यहाँ पे आपको मिल जाता है non adjustable I R V M. Second यहाँ पे आपको Interior डिफरेंस मिल जाता है, यहाँ पे ब्लैक फिनिश दी गई है कंप्लीट। और यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाती है पियानो ब्लैक प्रीमियम फिनिश, यहाँ पे भी यहाँ पे भी कंप्लीट पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है। और नेक्स्ट अब यहाँ पे आपको डिफरेंस मिल जाता है वो है म्यूजिक सिस्टम का। तो N8 में यहाँ पे आपको दिया गया टू डेन का म्यूजिक सिस्टम जो यहाँ पे सपोर्ट करता है सिक्स स्पीकर्स, जिसमें टू फ्रंट ट्विटर्स दिए गए हैं, साथ में blue sense app, radio aux, USB, Bluetooth. और अगर आप वही यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम ऑफर नहीं करा गया है एंड स्पीकर एंड ट्विटर्स की आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाती है। तो ये था डिफरेंस। और नेक्स्ट डिफरेंस आती है N4 वेरिएंट में आपको कोई भी स्टीयरिंग कंट्रोल्स या फिर कोई भी फिनिश ऑफर नहीं करेगी। यहाँ पे आप देखेंगे तो ब्लैक फिनिश आपको मिल जाती है स्टीयरिंग व्हील पे, और वही हम यहाँ पे चेक करें तो यहाँ पे आपको मिल जाती है N8 वेरिएंट में स्टीयरिंग व्हील पे सिल्वर फिनिश, और यहाँ पे आपको ऑडियो कंट्रोल्स ऑफर करे गए हैं जो कि N4 वेरिएंट में नहीं मिलते। और जो फाइनल आपको Interior में डिफरेंस मिलता है वो है कि जो N8 वेरिएंट है इसमें आपको मिल जाती है बेसिकली फैब्रिक सीट्स, और जो यहाँ पे बेस वेरिएंट है यानी कि N4 वेरिएंट है उसमें आपको यहाँ पे विनियल सीट्स दी गई है। तो ये आपको मिल जाते हैं बेसिकली सारे Interior डिफरेंसेस। एंड एक और लास्ट जो आपको डिफरेंस मिल जाता है N4 as well as N8 variant में वो है ये रियर स्पॉइलर का। आपको N8 वेरिएंट में मिल जाता है रियर स्पॉइलर जो कि N4 वेरिएंट में मिसिंग है। तो ये सारे आपको मिल जाते हैं basically interior and exterior differences. And आप चेक करें प्राइस कंपैरिजन, तो प्राइस कंपैरिजन भी आप चेक कर सकते हैं दोनों ही वेरिएंट्स का अपनी स्क्रीन पर।
तो N4 और N8 में आपको मिल जाता है 1.12 लाख का डिफरेंस। तो इन सब फीचर्स के लिए क्या आप N4 वेरिएंट प्रेफर करेंगे या फिर N8 बाय करेंगे?
एंड अगर बात करें इंजन की तो दोनों में आपको सेम इंजन दिया गया जो है 1.5 litre BS6 M Hawk 100 diesel engine, 100 BHP and 260 NM, 17.29 KMPL, और आपको ये मिल जाता है 5 स्पीड मैनुअल के साथ। तो ये आपको डिफरेंसेस मिल जाते हैं। एंड सेफ्टी फीचर डिफरेंसेस की अगर बात करें
N4 और N8 में काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स आपको सिमिलर मिल जाते हैं, लेकिन N8 में दो यहाँ पे सेफ्टी फीचर्स एक्स्ट्रा दिए गए हैं जो है rear wiper washer and defogger, साथ में एंटी ग्लेयर IRVM। बाकी आपको सिमिलैरिटीज मिल जाती है सारी।
तो आप इन दोनों में से कौन सा वेरिएंट लेना प्रेफर करेंगे, महिंद्रा बोलेरो नियो का N4 वेरिएंट उसको बाद में एक्सेसराइज करेंगे या फिर N8 वेरिएंट? आप अपने थॉट ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में।